दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बताने वाले ये तीनों ahuja के amplifier को कैसे कनेक्ट करें हम ये सारे जैक के साथ और ये mixer के साथ। दोस्तों काफ़ी सारे भाई लोग हैं जो हमें कमेंट कर रहे हैं कि सर आप एक ऐसा वीडियो लाओ जहां पे सिर्फ ahuja की amplifier हो और mixer कोई भी चलेगा, क्योंकि कोई भी mixer कोई भी amplifier के साथ ईजिली रन करता है, ठीक। तो बहुत सारे भाई लोग का दिक्कत है कि मतलब ahuja की जो amplifier है उसको कैसे कनेक्ट करें बिना डी ए ट्वेंटी के, मतलब डी ए ट्वेंटी की यूज यहाँ पे नहीं करनी है, डायरेक्ट कैसे एक्सेसरीज के साथ कनेक्ट करनी है। मतलब गाइस ये डी ए ट्वेंटी जो है ये स्ट्रेंजर की, मतलब इसे इसके बिना हम कैसे सारे amplifier को कनेक्ट करें वो भी mixer के थ्रू से, ठीक है। और यहाँ पे गाइस ये ऑप्शन जो कि हमें ahuja दे रखी है, बिना डी ए ट्वेंटी से हम बिना डी ए ट्वेंटी के ही हम डायरेक्ट mixer में कनेक्ट कर सकते हैं सारे एक्सेसरीज को। कैसे कनेक्ट करना है ये वीडियो खास करके हमारे जो अभी न्यू डीजे या सेटअप ले रहे हैं वो भाई लोग को काफ़ी सारे दिक्कत होते हैं, और कमेंट में भी मैं चेक करते रहता हूँ कि काफ़ी सारे भाई लोग ऐसे हैं जो हमें सिर्फ ahuja के ही amplifier कनेक्ट कर, कर, करके मतलब बताने के लिए बोलते हैं, मतलब सिर्फ ahuja में ही उस सब भाई साहब को दिक्कत हो रही है। तो क्या दिक्कत हो रही है आज की वीडियो में हम सारे सॉल्व करने वाले हैं। और बहुत सारे भाई लोग की कमेंट भी दी कि तीन amplifier के साथ दिखाओ आप कनेक्ट करके कि किस प्रकार से आप एक्सेसरीज को कनेक्ट करते हो। ये वीडियो खास करके उस भाई लोग के लिए होने वाली है जो अभी न्यू सेटअप लिए हैं। तो चलिए इसको साइड में करते हैं और आपको हम बताते हैं किस प्रकार से आपको बिना इससे डी ए ट्वेंटी की कनेक्ट करते हैं। पहले का यहाँ पे हम बता देते हैं कि ये सारे amplifier हमारे ahuja की हैं, ठीक है। यहाँ पे फ्रंट में लेकर आता हूँ और यहाँ पे देख सकते हो ये अढ़ाई सौ वाट की है, ये हमारी पाँच सौ वाट की है और ये हमारी एक हज़ार वाट की है। ये सारे amplifier हमारी ahuja की है। अब यहाँ पे गाइज कुछ एक्सेसरीज को कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस हमें मिल जाती है, जो कि यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे आउटपुट इनपुट का ऑप्शन है, यहाँ पे भी आउटपुट इनपुट का ऑप्शन है और यहाँ पे काफ़ी सारे आउटपुट इनपुट का ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ पे समझने वाली बात है जो कि हम आज की इस वीडियो में समझ हैं, ओके। और यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी जो हमारे amplifier है वो काफ़ी खूबसूरत ahuja के दिखते हैं, सबसे पहले तो मैं बता दूँ। और गाइज यहाँ पे एक और मुद्दे की बात हम करने वाले हैं। यहाँ पे मैं बता दूं कभी भी आप amplifier यूज़ करते हो तो हंड्रेड परसेंट ही सो है कि यहाँ पे आप जो हज़ार वाट की amplifier है इसमें हज़ार वाट की आप स्पीकर ही चलाओगे या ड्राइवर यूनिट ही दोगे, जो कि काफ़ी सारे ड्राइवर यूनिट का यहाँ पे ऑप्शन दे रखा है, तो वो भी आप चला सकते हो। तो हमें लगता है कि आप इसमें सिर्फ बॉक्स ही चलाने वाले हो, जो कुछ इस प्रकार से बॉक्स आती है वो बॉक्स चलाओगे, ठीक है। और ये हमारे 500 वाट की, ये भी आप इससे बॉक्स ही चला रहे हो। मान लो कि ये हम दोनों बॉक्स चला रहे हो, जो कि इससे हज़ार वाट की हमको स्पीकर चल रही है और इससे हमको 500 वाट की स्पीकर चल रही है। और ये हमारे ड्राइवर यूनिट के लिए, मतलब स्पीकर मतलब हॉर्न के लिए, ठीक है। सीधा सीधे बोले तो ये हॉर्न चल रहा है, ये 500 वाट की बॉक्स चल रही है, ये 1000 वाट की बॉक्स चल रही है। इसकी जो स्पीकर कनेक्शन है सब देख सकते हो, यहाँ से ये बॉक्स की है, ये भी बॉक्स की है और ये हमारे यूनिट की है, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से ये सारे एक्सेसरीज कनेक्ट हो चुके हैं। ये पावर पावर सीरीज है और यहाँ पे भी पावर वायर है और यहाँ पे भी पावर वायर है। तो ये सारे हमारे जो कि है सारे जो कि नॉर्मल चीज़ें हैं जो कि हर भाई साहब जानते हैं। अब चलिए मुद्दे की बात करते हैं, कनेक्ट कैसे करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो ये आउटपुट इनपुट का ऑप्शन दिया गया है, यहीं से हम इसको कनेक्ट करने वाले हैं। अब यहाँ पे गाइस यहाँ पे ये करना है कि यहाँ पे एक आउटपुट और एक इनपुट का ऑप्शन हमें मिल रखा है, ठीक है। तो यहाँ से आपको आउटपुट में नहीं डालनी है, आउटपुट में इसलिए यहाँ पे दिया गया है और सारे amplifier अगर नीचे तो यहाँ से आउटपुट में आती है, तो ये डायरेक्ट आपको इनपुट में यहाँ से आपको जैक को ये डाल देनी है, ठीक है। और ये जैक जो हमारी निकली ये जाएगी 500 वाट की amplifier में, मतलब 500 वाट के amplifier में, और वो भी आउटपुट में। किस में जाएगी? आउटपुट में। गाइज यहाँ पे याद रखने वाली एक ही बात है कि ये जो हमारे दोनों बॉक्स हैं, मतलब दोनों जो amplifier है, इसमें सिर्फ हमारी बॉक्स चल रही है, कोई भी मतलब बॉक्स ही चल रही है, इसमें ड्राइवर यूनिट हमारी नहीं चल रही है। ये चीज़ को आपको याद रखने वाली बात है। अब यहाँ से डायरेक्ट निकाल के इसमें नहीं देना है, ठीक है गाइज, क्योंकि ये हमारी ड्राइवर यूनिट चल रही है, मतलब जो हमारी हॉर्न होती है वो चल रही है, ठीक है। तो ये हमारे हज़ार वाट की जो amplifier है ये हमारी कनेक्ट हो चुकी है। अब यहाँ से हम डायरेक्ट इनपुट से हम इसको जैक को कनेक्ट करेंगे और डायरेक्ट ये हमारी जो, ये हमारे जो है वो जैक वो जाएगी यहाँ पे, कोई भी लेफ्ट या राइट में आप यहाँ पे इसको ऐसे डाल दो, ठीक है। ये हमारी जो 500 वाट की और 1000 वाट की amplifier है ये दोनों हमारी कनेक्ट हो चुकी है। ओके गाइज, ये दोनों हमारी जो कि कनेक्ट हो चुकी है। अब यहाँ से हम देखते हैं कि किस प्रकार से 250 वाट की जो amplifier है इसको कनेक्ट करने वाले हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो इनपुट आउटपुट का ऑप्शन हमें दे रखा है। तो यहाँ पे गाइज ये जो जैक है गाइज ये जाती है आपकी आउटपुट में। ओके, यहाँ पे देख सकते हो ये हमारी 250 वाट की amplifier है, इसकी आउटपुट में गई और एक जो कनेक्शन बचा हमारी वो जाएगी डायरेक्ट आपकी ये हमारी यहाँ पे mixer में। ओके, तो कुछ इस प्रकार से ये हमारी कनेक्ट हो चुकी है। ये हमारी सारे एक्सेसरीज कनेक्ट हो गया है गाइज। अब यहाँ पे सोचने वाली ये बात है कि भाई ये कनेक्ट किस प्रकार से हुआ। आप यहाँ पे हमने पूरे ईजिली बताया कि किस प्रकार से ये कनेक्ट हुआ है, ठीक है। और ये काफ़ी ईजिली है, देख सकते हो ये अढ़ाई सौ वाट की कनेक्ट है और ये हमारी नीचे से कनेक्ट है, ठीक है। ये वायर को इधर करते हैं और यहाँ पे देख सकते हो किस प्रकार से ये कनेक्ट है, ठीक है। तो इसी प्रकार से ये दोनों सारे मतलब कनेक्ट हो गए हैं। अब यहाँ कमाल आती है mixer की, जो mixer आपको करेगी। ये सॉन्ग प्ले करने वाला भी जैक हम यहाँ पे इसको कनेक्ट कर ही देते हैं, ठीक है। ओके, तो ही आपको पूरा डिटेल में समझ में आएगा। देख सकते हो ये हमारी कनेक्ट हो चुकी है। अब यहाँ पे लेफ्ट राइट की ऑप्शन है, ये भी लेफ्ट राइट की ऑप्शन है, मतलब आप ड्राइवर यूनिट ही इससे चल, ये जो हमारी वायर है ये देख सकते हो ये ड्राइवर यूनिट के लिए, मतलब आपका जो हॉर्न चल रहा है वो है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने आर राइट में दिया है, तो यहाँ पे आपको ये सिर्फ हॉर्न चलेगा, ठीक है। अब बॉक्स जो हमारे चल रहे हैं वो दो में चल रहे हैं, मतलब हज़ार में चल रहे हैं और पाँच सौ में चल रहे हैं हमारे बॉक्स। तो हमारे जो लेफ्ट में चल रहे हैं बॉक्स, ठीक है, उसका साउंड यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। तो इसी प्रकार से सारे चीज़ आपको ऑपरेटिंग करनी है। हॉर्न की अलग हो गई और बॉक्स की अलग हो गई। बॉक्स में तो बेस दोनों में चाहिए ही चाहिए, तो आपको उसी अनुसार से यहाँ पे करना है। अगर बेस एक में कम चाहिए तो फिर आप यहाँ से बेस कम कर लो एंड डायरेक्ट amplifier से। तो इसी प्रकार से यूज कर सकते हो। काफ़ी ईजिली था गाइज और काफ़ी नॉर्मल तरीके से हमने समझाया आप लोग को। अब बहुत सारे भाई लोग ये भी बोलेंगे कि भाई ये तो हमें पहले से पता था। तो भाई जिसको पहले से पता था अच्छी बात है, और जिसको नहीं पता था वो पता हो चुका है। अब स्पीकर वायर जोड़ो, आप ईजिली सॉन्ग को प्ले करो और ईजिली आप हॉर्न और बॉक्स या इसमें आप फीडबैक भी दे सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। कुछ भी दे सकते हो। फीडबैक बोलो तो मतलब छोटा-छोटा बॉक्स आता है वो, वो दे सकते हो, या कुछ भी दो अपना, वो आपका निजी मामला है। और गाइज मैं बता दूं कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर कर दो और वीडियो को लाइक करो और वीडियो को शेयर करो, जो भी करना कर लो। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो। काफ़ी सारे मेहनत लगती है ये सारे वीडियो बनाने में, एक एक पॉइंट को एक एक तरीके से बताना पड़ता है, वो भी ahuja amplifier के साथ, जो कि सबका फेवरेट या सबका दिल में बसा है amplifier. बस समझ ही लो और चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को शेयर करो और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Bye bye, thank you.